एक और बढ़िया शिक्षक भर्ती देखने को मिल रही है, एक लाख पदों पर भर्ती होने जा रही है। क्या है उसका प्रोसेस, कब से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा, सिलेबस क्या होगा, पाठ्यक्रम का होगा, उन सी चीज़ों पर थोड़ा सा समझेंगे, ध्यान से एक एक चीज़ को समझना। तो लिखा है कि आ गई एक और शिक्षक भर्ती और एक लाख पदों पर होगी भर्ती और पंद्रह अक्टूबर से प्रक्रिया शुरू हो सकती है। यह माजरा क्या है आपको जानकारी हो ही गई होगी थंबनेल देख करके कि हम बात कर रहे हैं बिहार में शिक्षक भर्ती का जो दूसरा चरण है वो अक्टूबर से प्रारंभ हो रहा है। नवंबर में परीक्षा हो जाएगी, दिसंबर में रिजल्ट जारी करने का लक्ष्य रखा है। यहाँ आप देख रहे हैं भैया, क्योंकि जो बीपीएससी के जो अध्यक्ष हैं अतुल प्रसाद जी, वो शिक्षा को लेकर के बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो आप यहाँ पे देखोगे कि कैसे कैसे भर्ती हैं। अभी तक आपको पता है, लिखा है कि पिछले दिनों एक लाख सत्तर हजार शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच के मामले में बीपीएससी और शिक्षा विभाग के बीच इत्यादि चीजें जो डॉट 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 होती चली आई हैं, बातचीत होती आई हैं। यानी कि अगर मैं पहले आपको बताऊं तो पहले एक तो है बिहार शिक्षक भर्ती, जो बिहार शिक्षक भर्ती जो पहले हुई थी कितने पदों पर हुई थी, एक लाख सत्तर हजार। तो एक लाख सत्तर हजार पदों पे हुई थी, लेकिन इसमें बहुत सारे पद जो इलेवेंथ ट्वेल्थ में नाइन्थ टेंथ में खाली रह गए थे, तो अब उनको दोबारा से फिल करने के लिए इधर इनको तो ज्वाइनिंग दी जाएगी, इसको क्या किया जाएगा, ये भर्ती तो क्लियर हो जाएगी, लेकिन इस भर्ती में जो इलेवेंथ ट्वेल्थ जो नाइन्थ टेंथ प्लस जो एक लाख सत्तर हजार भर्ती हुई थी, आपको पता है इसमें छह से आठ तक क्या थी भैया, कोई पद नहीं था। तो ग्यारहवीं बारहवीं नौ से दसवीं और छठवीं से आठवीं तक अलग से एक लाख पदों एक लाख पदों पर भर्ती करेगा भैया बिहार बोर्ड, इतनी करेगा। कैसे करेगा जानकारी को समझते हैं। हाँ, सबसे पहले आपको एक बात बता दूं कि एक से पांच तक के लिए है ही नहीं, यहाँ पे साफ देख लीजिए, साफ लिखा हुआ है कक्षा एक से पांच तक क्या नहीं होगा भैया, कोई पद नहीं होगा, कोई वैकेंसी नहीं आएगी एक से पांच तक, क्योंकि एक से पांच तक इस एक लाख सत्तर हजार के पद में लगभग सत्तर हजार के आसपास वैकेंसी एक से पांच तक पहले फिल हो चुकी है। अभी जो जगह खाली है वो किसके लिए, छठवीं से आठवीं के लिए और इलेवेंथ ट्वेल्थ नाइन्थ टेंथ के लिए खाली है। तो यहाँ पे साफ इन्होंने कह दिया है कि छह से आठ तक लगभग बावन हजार वैकेंसी आएंगी और पंद्रह अक्टूबर से आवेदन प्रक्रिया छह से आठ तक कितनी हो जाएंगी भैया, बावन हजार पद आएंगे। कितने आएंगे भैया, बावन हजार पद आएंगे। प्रक्रिया कब से प्रारंभ हो जाएगी, पंद्रह अक्टूबर से इसकी आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। क्या से भैया, पंद्रह अक्टूबर से इस फॉर्म के लिए आवेदन प्रक्रिया भी आपकी क्या हो जाएगी भैया, शुरू हो जाएगी। नवंबर में परीक्षा हो जाएगी, दिसंबर में रिजल्ट भी जारी हो जाएगा, क्योंकि 2024 में चुनाव है, उसकी वजह से बढ़िया काम यहाँ पर हो रहा है। अब इसके मामले में थोड़ा समझना, यहाँ पे देखो अर्हता योग्यता के बारे में बताया गया, कक्षा छह से आठ तक चाहिए स्नातक, सीटेट या टीटी और बीएड समचक। छह से आठ तक क्या चाहिए आपका, पहले क्या होना चाहिए भैया, ग्रेजुएशन तो होना चाहिए चाहिए, साथ में आपका सीटेट का पेपर टू पास होना चाहिए, प्लस आपकी क्या होनी चाहिए, बीएड होनी चाहिए। ये तो आपकी योग्यता है, आपको पता होना चाहिए।
नौवीं से दसवीं तक अगर भर रहे हैं तो ग्रेजुएशन प्लस बीएड प्लस क्या होना चाहिए, एस टेट की परीक्षा होती है। यहाँ पे याद रख लीजिएगा पेपर वन, यहाँ पे लिखा है माध्यमिक में ग्रेजुएशन, एस टेट और बीएड उत्तीर्ण होना जरूरी है, यानी उत्तीर्ण होना जरूरी है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि सर अगर हम जो भर रहे हैं इस बार लास्ट अपीयरिंग में तो भर पाएंगे, नहीं भर पाओगे। उच्च माध्यमिक में ग्यारह से बारह में भी क्या भी अब आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन प्लस आपका बीएड प्लस आपका एसटेट का पेपर टू, और एसटेट का पेपर अभी हो चुका है, आपको पता है, रिजल्ट भी उसका आने को है। तो इलेवेंथ ट्वेल्थ नाइन्थ टेंथ छठवीं से आठवीं तक एक लाख पदों पर भर्ती है, या आप यहाँ पर इसकी योग्यता को भी समझ लीजिएगा। बात क्लियर है। अब नौ से बारह तक के रिक्त रह गए पद और नए पदों को जोड़ करके उच्च उच्चतर माध्यमिक की वैकेंसी होंगी। इन्होंने छह से आठ तक तो क्लियर कर दिया कि बावन हजार वैकेंसी आएंगी, लेकिन नौ से बारह तक की वैकेंसी को क्लियर नहीं किया है, क्योंकि अभी ऑलरेडी एक लाख सत्तर हजार पदों पर जो भर्ती हुई है वो क्लियर नहीं हुई है। उसमें एग्जैक्ट ये पता चल जाएगा भैया कि कितने पदों पर वैकेंसी बच गई है, तो उसके आधार पर काम होगा। यहाँ पे लिखा है कि वहीं नौ, दस और ग्यारह, बारह के शिक्षकों के पद का आकलन वर्तमान नियुक्ति पूरी होने के बाद किया जाएगा। विभाग के पदाधिकारियों से अनुमान है कि नौ से बारहवीं तक पचास हजार पद हो सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने क्या दिया, अनुमान लगाए विभाग के अधिकारियों ने कि नौ से बारह तक कितने पद हो सकते हैं, पचास हजार पद है। नौ से बारह तक कितने पद हो सकते हैं, तो पचास हजार पद क्या हो सकते हैं भैया, नौ से बारह तक हो सकते हैं। और प्लस छठवीं से आठवीं तक उन्होंने पहले ही अनाउंसमेंट कर दिया कितने हो सकते हैं भैया, बावन हजार पद हो सकते हैं, वो उन्होंने क्लियर कर दिया। तो इतने पदों पर भर्ती होगी। और अब ये कित कब हमको पता चलेगा कि नौवीं से बारहवीं तक, ये तो अंदाजा है कि पचास हजार पद हो सकते हैं, एग्जैक्ट कब पता चलेगा? तो एग्जैक्ट के लिए देखो मैं आपको बताऊं, मैंने एक सूचना भी आ चुकी है यहाँ पे, उसको भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, कल की ही सूचना है, आप यहाँ पर देखोगे ये तो या यहाँ पे देख लो, बिहार जो माध्यमिक शिक्षा निदेशक है, जो शिक्षा विभाग के निदेशक हैं, उन्होंने सेवा में सभी जिला शिक्षा अधिकारी बिहार बिहार के जितने भी सभी जिला शिक्षा अधिकारी उनको पत्र लिख के पूछा है, विषय क्या है इसका, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय में अद्यतन उपलब्ध रिक्त पद की सूचना विहित प्रपत्र में उपलब्ध कराने के संबंध में तेरह नौ दो हजार तेईस पटना से। यानी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में नौवीं दसवीं में ग्यारहवीं बारहवीं में सभी जिला अधिकारियों को आदेश दे दिया गया, जिला के जो शिक्षा अधिकारी हैं उनको आदेश दे दिया गया कि भैया आप अपने जिले में कितने पद आपके माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में खाली हैं उनके बारे में हमको सूचना दो। तो जो बात हम यहाँ पे कह रहे थे कि लगभग लगभग पचास हजार पद खाली हो सकते हैं, यहाँ तो केवल एक अनुमान था। अब ये कल यानी तेरह तारीख को इसके बारे में प्रॉपर उन्होंने साफ कह दिया है कि भैया आप हमें सूचना इसके बारे में उपलब्ध कराइए कि आपके यहाँ कितने पद खाली हैं। तो ये बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, एक लाख के आसपास पद होंगे ऊपर नीचे। भर्ती प्रक्रिया की शुरुआत पंद्रह अक्टूबर से हो जाएगी। अपने विषय को, अपने सब्जेक्ट को तैयार करिए, क्या क्या सिलेबस है और एस्टेट, हाँ ये सबसे बड़ी बात है। और ध्यान रखिएगा संपूर्ण भारत के विद्यार्थी इसमें फॉर्म भर सकते हैं और बस यही है कि एस्टेट क्वालिफाई होना चाहिए। अच्छी भर्ती आ रही है और एक और भर्ती संपूर्ण भारत के लिए तैयार है, आप मान के चलिए एस्टेट में। हरियाणा में भी एस्टेट में प्राइमरी, टीजीटी और पीजीटी तीन स्तरों पर भर्ती वहां पर भी होती है, तो आप उसके लिए भी वहां पर भी एस्टेट प्राइमरी एक अलग से देना होता है, एस्टेट टीजीटी अलग से देना होता है, एस्टेट पीजीटी अलग से देना होता है। जो पात्रता परीक्षा होती है उसके बाद फिर टीजीटी और पीजीटी में भर्ती अलग से निकलती है। सेम टू सेम बिहार की तरह, बिहार में टीजीटी में शिक्षक बनना है तो एस्टेट पेपर वन पास होना चाहिए। हरियाणा में अगर आपको बनना है तो वहां पे एस्टेट टीजीटी पास होना चाहिए। बिहार में उच्च माध्यमिक में इलेवन ट्वेल्थ में टीचर बनना है, एस्टेट पेपर टू पास होना चाहिए। हरियाणा में बनना है तो आपको वहां पे एस्टेट पीजीटी पात्रता परीक्षा पास होनी चाहिए, उसके बाद भर्ती निकलेगी। तो संभवतः हरियाणा में भी निकलेगी, वो भी संपूर्ण भारत के लिए होगी, तो उसके लिए भी आप लोग तैयार हो जाइए। यह साल 2023 बढ़िया ठीक ठाक वैकेंसी आपके लिए लेकर के आया है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी? जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्यारे साथियों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा नाम अनुपम भारद्वाज है और ऐसी ही सूचना लेकर के मैं आपके समक्ष आता रहूंगा। ऑफलाइन कमेंट जरूर करना किसी भी मुद्दे पर आप जानकारी लेना चाहते हो तो। Thank you very much, जय हिंद।